Hello everyone, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम आप सभी प्यारे बच्चों को। तो कैसे हैं आप सभी? तो फटाफट सारे बच्चे सबसे पहले इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जय हिंद कमेंट कर दीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा सभी बच्चे। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर कि मैथ, मैथमेटिक्स के अंदर जो हमारा एग्जाम होता है मैथ का, 120 क्वेश्चन आते हैं उस एग्जाम के अंदर। आप सभी को पता है ढाई घंटे में 120 क्वेश्चन आपको करने रहते हैं, जो कि एक बहुत ही मुश्किल सा टास्क है एक हिसाब से। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को यह बताने वाला हूं कि मैथ के अंदर कुछ एक ऐसे चैप्टर हैं जिनको अगर आप नहीं भी करते हैं तो उससे ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप उन चैप्टर्स को बिंदास होके स्किप कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप में से कितने बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने लगभग 80% सिलेबस जो है वो मैथमेटिक्स का कंप्लीट कर लिया है? कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताना। और कितने ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने अभी तैयारी स्टार्ट की है या जिनके बोर्ड के एग्जाम है, इस वजह से वो अभी nda के लिए इतना टाइम नहीं निकाल पा रहे हैं। तो बच्चे आप कमेंट करके जरूर बताना। तो मैं बताता हूं कि कौन से ऐसे चैप्टर हैं जिनको आप स्किप अगर कर दो, मतलब बिल्कुल भी अगर आप उनको नहीं भी करते हो तो ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो आप उनको छोड़ सकते हो, याद रखना ज्यादा कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा, मैं पहले ही बोल रहा हूं। तो पहला चैप्टर है हमारे पास जिसको आप छोड़ सकते हैं, वो है हमारे पास प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल। पहला चैप्टर है प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल। ट्रिग्नोमेट्री पढ़ो आप, लेकिन प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल आप करो ऐसा जरूरी नहीं है, आप इस चैप्टर को बिंदास होके छोड़ सकते हो, कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। दूसरा चैप्टर जैसे हमारा रिलेशन, एक से दो क्वेश्चन आते हैं भाई, कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, अगर आप अभी तक नहीं पढ़ा है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तीसरा चैप्टर हमारा बाइनरी नंबर, अगर आपने नहीं पढ़ा है कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट जैसे हमारा हाइट एंड डिस्टेंस, ठीक है। अब आप कहोगे कि सर इस बार तो हाइट एंड डिस्टेंस के छह क्वेश्चन आए थे, तो मेरे भाई हर बार शनिवार नहीं होता। तो हाइट एंड डिस्टेंस क्योंकि एक अलग लेवल का चैप्टर है, इसके लिए हर एक क्वेश्चन के लिए डायग्राम बनाना पड़ता है और थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है। अगर आपको अच्छे तरीके से, मतलब बहुत ही तगड़े तरीके से हाइट एंड डिस्टेंस आता है तो अलग बात है, लेकिन यह है कि ये टाइम आपका खाएगा भाई, ठीक है। तो आप इस चैप्टर को बिंदास होकर छोड़ दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट है हमारा कोनिक सेक्शन।
एक हजार फॉर्मूले हैं इस चैप्टर में और एक हजार फॉर्मूले याद करने के लिए एक हजार दिन चाहिए, तो इसके लिए आप इस चैप्टर को भी छोड़ सकते हैं क्योंकि एक से दो क्वेश्चन आते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर आप इस चैप्टर को नहीं करते हैं तो। ठीक है, नेक्स्ट जैसे हमारा सर्कल चैप्टर, अब कोनिक सेक्शन मैंने लिखा है तो इसमें मैंने पैराबोला, इलिप्स और हाइपरबोला इंक्लूड किया है। नेक्स्ट हमारा सर्कल चैप्टर, अगर आप इसको नहीं भी करते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट हमारा जैसे लॉगरिथमिक चैप्टर, एक से दो क्वेश्चन आते हैं, वो भी पीवाईक्यू ही रिपीट हो जाता है। इसके प्रॉपर्टी, बेसिक प्रॉपर्टी हर एक बच्चे को पता होती है, जो कहीं भी किसी भी चैप्टर में यूज हो जाती है, लेकिन आप इस चैप्टर को पूरा डिटेल से करो ऐसा जरूरी नहीं है। तो ये कुछ एक चैप्टर मैंने यहां लिखे हैं, इनको आप स्किप कर सकते हो, जिनको आप नहीं भी पढ़ते तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, अब ये नोट कर लेना सारे के सारे बच्चे। ठीक है, अब आप में से कितने बच्चे ऐसे हैं जो ये चाहते हैं कि सर हमें जो है वो आप ऐसे चैप्टर बता दो जो बिल्कुल भी स्किप नहीं करने, मतलब हंड्रेड परसेंट वो करके ही जाने हैं। ऐसे चैप्टर मैं आपको बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में, और उसके लिए मैं आपको एक हजार लाइक का टारगेट दे रहा हूं। अगर वो टारगेट आप पूरा करते हैं तो हंड्रेड परसेंट एक ऐसी वीडियो आप लोगों के लिए आने वाली है। अगर आप सिर्फ उन चैप्टर्स को करते हैं तो आराम से सिक्सटी प्लस क्वेश्चन आप मैथमेटिक्स के एग्जाम के अंदर अटेम्प्ट कर लेंगे। ठीक है, तो गाइज मिलेंगे अपन नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी प्यारे बच्चों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।